तो कैसे हो आप लोग? आज फिर एक और नए गॉब्लिन नाइट के एक और नए एपिसोड में। इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पुराना एपिसोड खत्म होता है। हमें स्टोर का सीन दिखाया जाता है। स्टोर में उसका दोस्त बोलता है उसके बाद क्या हुआ, मेन कैरेक्टर बोलता है उसके बाद सब कुछ खत्म हुआ। फिर वो बोलता है ऐसा बहुत अजीब ही ड्रीम था। फिर उसका दोस्त बोलता है तुम्हें सुन के लगता है कि तुम्हें तो बहुत ज़्यादा फन आया होगा। उसका दोस्त बोलता है फन? मुझे तो वो कंटिन्यूली मारते रहे, मैं सिर्फ उसको एक ही बार हराने में सक्षम रहा। फिर उसका दोस्त बोलता है ये बहुत ज़्यादा ही स्ट्रेंज है, तू अपने ड्रीम में ही हार के, लोग तो यूजुअली अपने ड्रीम में जो उनके फैमिली रहे वो करते हैं, पर तुमने तो कभी रेसलिंग सीखी नहीं, तुम तो कॉन्स्टेंटली बॉक्सिंग सीख रहे थे वेट लूज़ करने के लिए। मेन कैरेक्टर बोलता है हाँ ये बहुत ही ज़्यादा अजीब है, वो ड्रीम तो बहुत ही ज़्यादा विविड ही था, पर ऐसा लगता था कि मैं क्या कर रहा हूँ ये मुझे से पहले से ही पता था। फिर वो बोलता है पर मैंने अभी एक ट्राई किया तो मैं अब भी करने में सक्षम हूँ। फिर उसका दोस्त बोलता है यार तुम शौक में हो ना। फिर मेन कैरेक्टर बोलता है इसीलिए मैं तुम्हें बता रहा हूँ। फिर उसका दोस्त बोलता है मुझे ऐसा लगता है कि मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हूँ, मैं अपने वेट को लूज़ करने के लिए इतना ओबेस हूँ। फिर वो बोलता है ये ड्रीम था पर ऐसा सेंस नहीं बना सकता कि मेरी बॉडी ज़्यादा ही मस्कुलर बन जाए। अरे मैंने किया। फिर हमें मेन कैरेक्टर योकाई वर्ल्ड में दिखाया जाता है। फिर योकाई वर्ल्ड में देख, खुद को देखकर वो शॉक में हो जाता है। फिर उसका उसको पीछे से आवाज़ आती है क्या तुम अपने सेंस में वापस आ गए हो। फिर वो आवाज़ आती है दादाजी, वो दादाजी बोलते हैं तुम लगता है उठ गए हो, तुम खड़े खड़े ही सो गए थे। फिर वो बोलता है ये तो ड्रीम नहीं है, ये तो मैं योकाई वर्ल्ड में सच में हूँ। फिर मेन कैरेक्टर बहुत ज़्यादा ही शौक में रहता है और बाजू में देखता है, उसको बाजू में वो उसने जिस मॉन्स्टर को हराया था वो दिखाई देता है। उसको मॉन्स्टर को देखकर और बहुत ज़्यादा शौक होता है और पीछे से चले जाता है। फिर वो बोलता है ये ड्रीम नहीं था, ये मॉन्स्टर था कुछ भी था, पर ये रियल है, ये बड़ा है, मुझे इस ऐसे काइंड के मॉन्स्टर को मैंने हराया, मेरी बॉडी मेरा घर, अब मेरा क्या होगा, ऐसे उसके मन में ख्याल आते रहते हैं। फिर वो दादाजी बोलता है यार तुम तो ठीक हो ना, तुम करने के लिए तैयार हो ना। फिर वहाँ से वो लड़की बोलती है मैं इसमें थोड़ी सी डिसअपॉइंटेड हूँ, मैंने पहली बार हाफ ह्यूमन देखा है। वो लड़की बोलती है ये तो भाई स्टूपिड है, गधा है। फिर वो लड़की बोलती है ये सच में गॉब्लिन इसमें ब्लड है। फिर ग्रैंडपा बोलता है यार तुमने तो फाइट देखी ना, हाँ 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 उसका अपोनेंट भी देखा, उसका अपोनेंट तो एक मॉन्स्टर के बराबर भी नहीं था, ना इसने कोई इंप्रेसिव मैजिक यूज़ किया, ना कि सिर्फ अपनी इसने सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है। फिर वो लड़की बोलती है ऐसे भी मॉन्स्टर के अगेंस्ट स्ट्रगल करना ये प्राउड करने लायक बात नहीं है। फिर वो मेन कैरेक्टर बोलता है एक्सक्यूज़ मी, मेन कैरेक्टर बोलता है इवोल्यूशन ख़त्म हो गया ना, क्या मैं घर जा सकता हूँ। फिर दादाजी बोलता है हाँ हाँ इवोल्यूशन तो ख़त्म हो गया और तुमने प्रूव भी कर दिया। फिर दादाजी बोलते हैं मेरा जजमेंट मैंने अभी थोड़ी देर दिया था, तुम तब सोए थे, मैं फिर भी तुम्हारे लिए एक और बात कर लेता हूँ। फिर हमें योकाई वर्ल्ड में एक बड़ा सा महल दिखाया जाता है और बहुत सारी आवाज़ें सुनाई देती है। उसमें बोलते हैं मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, इसने तो कैंडू को गिरा दिया है, ये अपनी स्ट्रेंथ हाइड कर रहा था, पर ऐसा लगता नहीं, वो सारी आवाज़ें रहती है वहाँ उस वर्ल्ड के योकाई मॉन्स्टर की। फिर वो बोलते हैं इसमें तो गॉब्लिन ब्लड है। फिर वो बोलते हैं मैंने बहुत सालों बाद सिसेरियम वाला गॉब्लिन सिसेरियम देखा है। फिर मेन कैरेक्टर खड़ा होता है और वो हफ्ता रहता है। फिर फिर वो हफ्ते हफ्ते उसके पास दादाजी आते हैं और दादाजी अपना जजमेंट सुनाते हैं। वो बोलते हैं मैं इस पेनिनसुला मॉन्स्टर का जज ग्रैंडपा बोगी मैन, मैं एक प्रॉमिसिंग जजमेंट देता हूँ। यहाँ पे जितने सारे हंड्रेड मॉन्स्टर है वो मेरे जजमेंट के विटनेस है। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं मेरे आगे जो खड़ा है अभी से वो मैं चूसी जो कि ह्यूमन है एक मॉन्स्टर है मुझसे डिक्लेयर करता हूँ, अगर किसी को ऑब्जेक्शन हो प्लीज़ अभी बता दे और ये बात पूरे बुसान में फैला दे। हमें बहुत सारे मॉन्स्टर दिखाए जाते हैं। तभी एक बड़ा सा मॉन्स्टर बोलता है ये इस तुम गॉब्लिन में हो पर तुम्हें बहुत सारी चीज़ों से गुजरना पड़ेगा। फिर वो बोलता है ये वाला फेस्टिवल तो बहुत ज़्यादा अमेजिंग रहेगा। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं तुम्हारा नाम रजिस्टर में लिखा जाएगा एज अ मॉन्स्टर। फिर वो बोलते हैं तुम्हें कोई भी कैप्चर और हार्म नहीं कर पाएगा जब तक कोई वैलिड रीज़न नहीं है। मेन कैरेक्टर बोलता है अच्छा ठीक है पर मुझे घर जाना है, कोई वैलिड रीज़न नहीं। फिर वहाँ पे वो लड़की बोलती है ये तो फ्रस्ट्रेटिंग है, एक तो तुम गधे हो या गधे बनने की कोशिश कर रहे हो। फिर वो बोलती है तुमने सुना नहीं तुम मॉन्स्टर हो, तुम्हें अपनी आइडेंटिटी ह्यूमन रियल में छुपानी पड़ेगी। अब अब तक पाँच सौ सालों में कोई भी मॉन्स्टर ह्यूमन रियल में जा नहीं पाया। फिर वो बोलता है मेन कैरेक्टर मुझे किसी को ट्रबल नहीं करना था, मैंने किसी को मारा नहीं, मैं पीसफुली रहना चाहता हूँ। फिर दादाजी ठीक है तुम तुमने मेरे को कोई चॉइस छोड़ी नहीं है। फिर वो दादाजी जी बहुत ज़्यादा ही फ्यूरियस हो जाते हैं और उसके पीछे अटैक करने बोलते हैं। वो बोलते हैं अभी तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा। मेन कैरेक्टर पीछे हट जाता है। मेन कैरेक्टर बहुत ज़्यादा दूर आ जाता है। तभी वो बहुत ज़्यादा शौक दिखाई देता है और वो दोनों से बहुत ज़्यादा दूर आ जाता है। ग्रैंडपा बोलते हैं उस लड़की को तुम्हें समझ में आया ना, देख लिया ना तुम्हें। मेन कैरेक्टर खुद को देख के शौक हो जाता है। तभी वो ग्रैंडपा बोलता है यार तुम्हें अभी समझ में आना, तुमने देख लिया ना। ग्रैंडपा बोलते हैं एक तो यार तुम खुद को ह्यूमन समझो या ना समझो पर तुम्हारी बॉडी मॉन्स्टर की है। फिर मेन कैरेक्टर बोलता है मेरी बॉडी तो ट्रबल में थी। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं सभी मॉन्स्टर स्पेसी में सबसे ज़्यादा पावरफुल अगर कोई होगा तो वो गॉब्लिन स्पेसी और सबसे बेस्ट भी है। वो ग्रैंडपा बोलते हैं तुम अभी तो एक बच्चे के समान हो और तुम्हारी स्ट्रेंथ हज़ार डजन भर ह्यूमंस को आराम से तोड़ देगी। अगर तुमने अपनी पावर को बराबर कंट्रोल नहीं किया तो ऑर्डिनरी ह्यूमन बॉडी जो है वो टूट जाएंगी। फिर मेन कैरेक्टर बोलता है मैं समझ गया पर मुझे पाँच सौ सालों तक वेट करना है, ये ज़्यादा ही रिडिकुलस है, तुम्हें तो सिर्फ तो आधा साल ही रुकना है। वो मेन कैरेक्टर बोलता है सच में, एक तो तुम्हें बात बताता हूँ। फिर वो कहानी शिफ्ट होती है, हमें एक ह्यूमन एक बड़े जंगल में दौड़ते हुए दिखाता है। फिर दादाजी बताते हैं सभी मॉन्स्टर फ्री थे ह्यूमन रियल में जाने के लिए।
लेकिन जब भी हम नाइट पे अपेयर होते थे ह्यूमन हमें डरते थे। फिर दादाजी बताते ह्यूमन सिर्फ हमारे ऊपर रिले रह सकते थे जो कि हम ह्यूमन फ्रेंडली मॉन्स्टर थे। एक तो डर या तो पूजा, बस यही एटीट्यूड था छः सौ सड़सठ साल पहले। लेकिन छः सौ सड़सठ साल के फेस्टिवल के एंड के बाद जब नया किंग आया, फिर उस किंग ने उसको ये पसंद नहीं था। फिर वो किंग जिस दिन अपने थ्रोन पे बैठा, उसने जितने भी मॉन्स्टर मारे थे उनके खून से एक नया लॉ लिखा था। उस लॉ में हमें ह्यूमन को हार्म करने से और अपनी आइडेंटिटी रिवील करने से स्टॉप कर दिया था। इसकी वजह से ह्यूमन अभी ना हमें डर सकते थे ना कुछ कर सकते थे। लेकिन हमारा एग्जिस्टेंस था वो भी ख़त्म हो चुका था। हमें वो लोग फ्रिक्शनल कैरेक्टर स्टोरी से समझ रहे थे, पर ये अभी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा क्योंकि आधे साल बाद छः सौ सड़सठ साल के किंग का रीजन ख़त्म हो जाएगा और जो लॉ है वो भी फिर से लिखा जाएगा। फिर उस दिन उस दिन के सनसेट में ह्यूमन रियल में बहुत सारे मॉन्स्टर जो छः सौ सड़सठ साल से रुके थे वो आ जाएंगे। वो मॉन्स्टर नाइट रहेंगी, सभी ह्यूमन रियल में की तरफ रश करना चालू कर देंगे और जो लोगों ने अपनी आइडेंटिटी छुपाई थी वो अपनी आइडेंटिटी दिखाएंगे और लोगों में डर पड़ाएंगे। फिर मेन कैरेक्टर इसको सोच में ज़्यादा ही शौक में हो जाता है। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं इन छः महीनों में तुम अपनी पावर को हार्नेस करना सीख लो, ये सब कुछ तुम्हारे ऊपर है। फिर मेन कैरेक्टर बोलता है अपनी पावर कैसे हार्नेस करूँ, मुझे अगर मैंने हार्नेस करना भी सीख लिया। फिर दादाजी बताते तुम्हें ट्रेनिंग करके सबसे स्ट्रांग बनना पड़ेगा, सभी मॉन्स्टर में सबसे बड़ा स्ट्रांग बनना पड़ेगा, ठीक है ना। फिर तुम्हें देख के ऐसा लगता है कि तुम डिटरमाइन हो, तुम्हारे माइंड में क्या चल रहा है। मेन कैरेक्टर सोचता है कि वर्ल्ड में अगर मॉन्स्टर फिर से रीअपेयर हो गए तो क्या होगा, मैं मुझे उन्हें दूर रखना पड़ेगा। एक सत्रह साल का लड़का जो अपने डिसीजन ले नहीं सकता था, लेकिन हाँ अपने वर्ल्ड के बारे में वो बहुत ज़्यादा सोच रहा था। अपने पास वालों को प्रोटेक्ट करने के लिए वो कुछ भी कर सकता था। फिर दादाजी बोलते हैं पर ऐसा कुछ होगा नहीं, तुम्हारे अंदर जो गॉब्लिन ब्लड है वो ज़्यादा पावरफुल है। एक तुम हाँ थोड़ा सा प्योर गॉब्लिन के मुकाबले तुम्हारी पावर कम है, लेकिन अगर तुम अपनी पावर को हार्नेस करना सीख ले तो तुम्हें कोई भी मॉन्स्टर हार्म नहीं कर पाएगा और तुम्हारे पास वालों को भी। पर इसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम है, पर ऐसा घड़े होगा ही नहीं। हाँ लेकिन अगर तुमने फेस्टिवल जीत लिया और किंग ऑफ मॉन्स्टर बन गए, तुम वही लॉ फिर से रीएक्ट कर सकते हो। फिर वहाँ से वो लड़की की आवाज़ आती है, वो लड़की बोलती है ये इम्पॉसिबल है, ये इसको तो सिर्फ ये तो मॉन्स्टर जैसा है, लेकिन इसको फेस्टिवल में सर्वाइवल बहुत कोई चांस नहीं है। फिर दादाजी बोलते हैं अरे हाँ मैंने तुम्हें इसको इंट्रोड्यूस नहीं किया, मुझे इसको इंट्रोड्यूस करने दो, इसका नाम सलोवा है, ये अपने लोगों की तरफ से फेस्टिवल में पार्टिसिपेट करने वाली थी। फिर वो बोलती है तुमने मेरा नाम क्यों बताया, मैं इसको तो कभी देखूंगी भी नहीं। हाँ लेकिन मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस करने यहाँ नहीं आई।
तुमने बोला था ना मुझे ह्यूमन में जाने के लिए कोई ना कोई टेस्ट देनी पड़ेगी, तुम अपने शब्दों से वापस आ गए तो मैं ज़्यादा एंग्री हो जाएँगी, वो लड़की बोलती है। फिर तभी दादाजी बोलते हैं ये तो तुम्हारी जैसी ही है, ये यंग है, इनको ह्यूमन रियल में जाने की चाहिए, मैं इसके साथ अभी डील नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास बहुत सारे काम है, फिर भी ये टेस्ट लेने की चाहत में है, फिर भी तुम्हें इसके इसको पूछना चाहिए। फिर वो लड़की बोलती है मुझे टेस्ट क्यों देनी पड़ रही है जबकि मुझे ट्रांसफॉर्मेशन मैजिक और मॉन्स्टर को बहुत अच्छे से आती है और मेरे से जितने भी नीचे मॉन्स्टर है बहुत ज़्यादा वीक है। ग्रैंडपा बोलते हैं मुझे पता है, पर मैं तुम्हें तुम्हारे क्वालिफिकेशन की वजह से तुम्हें जज नहीं कर सकता। तुम्हें तुम्हारा ह्यूमन में एक्सपोजर अवॉइड करने के लिए तुम्हें कम से कम सेल्फ पेशेंस और सेल्फ कंट्रोल दोनों सीखना पड़ेगा। फिर लड़की बोलती है हाँ मुझे पता है तुम मुझे, मुझे एक्सक्यूज़ दे रहे हो क्योंकि तुमने जो डील की है तुम्हें वो करनी नहीं है, नॉनसेंस। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया, एक तो ओल्ड लव छः छः महीने में ख़त्म होने वाला है, उसकी वजह से मुझे वो बिजी रख रहा है। अरे पर यहाँ पे फॉर्चुनेट टाइमिंग है, एक तो तुम आ गई हो। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं मैं तुम्हें किसी ह्यूमन के साथ ब्लेंड होते हुए देख सकता हूँ, वो भी बिना किसी के ट्रबल के। तुमने तो चीसू वन जो कि एक ह्यूमन है उसको तो देख ही ला है, उससे अच्छा कोई जज नहीं होगा इस क्वालिफिकेशन के लिए। फिर वो लड़की बोलती है रुको रुको, क्या बोल रहे हो तुम? फिर वो दादाजी बोलते हैं मैं तुम्हें एक महीना देते हो, इसको मॉन्स्टर बनने के बेसिक्स और ट्रांसफॉर्मेशन मैजिक दोनों सिखाओ। अगर तुमने इस एक महीने में कोई प्रोग्रेस की फिर मैं तुम दोनों को ह्यूमन में जाने के लिए जज करूँ। फिर तभी वो बोलती है ये रेडिकुलस है, ये तुम क्या बोल रहे हो, मैं इसको सिखाऊँ वो भी एक महीने में, इससे अच्छा तुम मुझे वो दे देते थे जो जिसकी ज़रूरत मुझे है। फिर वो दादाजी बोलते हैं ऐसा तुम सोचती हो, मैं तो छः महीने वेट करना पड़ेगा। वो लड़की बोलती है इसमें क्या डिफरेंस है एक महीने पहले जाने में। फिर ग्रैंडपा बोलते हैं एक तो तुम इसको डिसाइड कर लो कि तुम इसको टीच करोगे या तो नहीं करोगे, ये तुम्हारे ऊपर है। क्लॉक बढ़ाते हैं। ग्रैंडपा बोलते हैं मैं बिलीव करता हूँ ये पॉसिबल है। वो ग्रैंडपा अपने क्लॉक में उड़ के चले जाते हैं, शौक में देखते रहते हैं। तभी वो लड़की बोलती है ये यूजलेस क्वेश्चन है पर मैं तुम्हें एक पूछना है। फिर तुम्हें पता है मॉन्स्टर पोस्ट क्या है? मेन कैरेक्टर बोलता है मुझे नहीं पता। फिर वो बोलती है मेरे पास कोई चॉइस नहीं है। तभी मेन कैरेक्टर बहुत ज़्यादा शौक में आ जाता है। उस लड़की के पीछे वो जिस मॉन्स्टर को मेन कैरेक्टर ने हराया था वो खड़ा हो जाता है और वो, वो लड़की बोलती है ये एक्सप्रेशन क्या है। फिर वो मॉन्स्टर बोलता है तुम छोटी फॉक्स, वो शिकार मेरा है। फिर मेन कैरेक्टर सोचता है ओल्ड मैन कहाँ गया है। वो बोलता है मॉन्स्टर अभी तक फाइट ख़त्म नहीं हुई। फिर वो लड़की गुस्से से उसकी तरफ देखने लगी, तुम तो बड़े चिपकू हो, तुम्हारे जैसे लोली मॉन्स्टर की वजह से ह्यूमन हमें इंस्टॉल करते। फिर वो मॉन्स्टर बोलता है यू फकिंग बिच। वो अपने हाथ उसकी तरफ बढ़ाने जाता है, लेकिन ह्यूमन जैसा जहाँ पे कोई सुपेरिटी नहीं रहती रेस में, पर मॉन्स्टर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है लीनेज और स्पेसीज में। पर ये सब कुछ डिफरेंस उनके पोटेंशियल और स्पेसिफिक स्किल और एबिलिटी जो वो पोजेस करते हैं उसके वजह से रहता है। लेकिन इसलिए वो उसके कारण एक क्लास नाम की चीज़ वो डिटरमाइन करती है।
है। लेकिन।
लेकिन प्योर गॉब्लिन जो है डिसिपेयर हो गए हैं, लेकिन उनकी वजह से डिसिपेयर होने की वजह से बहुत सारे हाई क्लास कोरियन रिजिम में अपने आप को बड़े बताते हैं, लेकिन उन्होंने अपना प्राइड साइड में रख दिया। तो सभी मॉन्स्टर का एक ही आंसर होगा, जो फॉक्स जो अपने नाइन टेल छुपाती है वो कोरियन रीजन में सबसे पावरफुल मॉन्स्टर है। तभी हमें उस लड़की का फॉक्सटेल वाला रूप दिखाया जाता है। फिर वो लड़की बोलती है उस मॉन्स्टर को, तुम जो कर रहे हो करते रहो। ये एपिसोड यही ख़त्म होता है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ comment करिए, हम एक और नया चैप्टर लाएंगे। तो तब तक के लिए सायोनारा, गुड बाय।